D.A.V पब्लिक स्कूल्स किस तरह के होते हैं, क्या Admission process होता है, क्या Fees Structure होता है, इस बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहें, मेरे चैनल पे रहें तो please subscribe to my channel और बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर दें। Hello everyone, welcome to Joey's World, hope you are all fine. D.A.V schools जो हैं वो एक कमेटी द्वारा चलाए जाते हैं। जो D.A.V की कमेटी है, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल्स होते हैं ये, इनकी कमेटी इन स्कूल्स को चलाती है जो कि महर्षि दयानंद सरस्वती के जो है आइडियाज़ पर बेस्ड है, उनके आइडल्स पर बेस्ड है। और इनके जो स्कूल्स हैं वो गवर्नमेंट एडेड भी हैं और सेमी गवर्नमेंट भी हैं, मतलब गवर्नमेंट स्कूल्स भी आते हैं इसमें जो गवर्नमेंट चलाती है और सेमी गवर्नमेंट भी इसे चलाया जाता है। इंडिया में अराउंड 900 D.A.V schools हैं और 75 कॉलेजेस हैं और एक यूनिवर्सिटी भी है। आमतौर पर इसमें अगर नर्सरी में आपको एडमिशन कराना है तो एक इंटरेक्शन होता है बच्चे का, पेरेंट्स का, और कोई सच टेस्ट नहीं होता। बट जैसे ही आप बड़ी क्लासेस में जाते हैं, क्लास 1 ऑनवर्ड्स, 1 2, तो इसमें रिटन टेस्ट होगा डिपेंडिंग अपॉन द स्कूल, और इंटरव्यू लिया जाएगा बच्चे का, एक नॉर्मल इंटरेक्शन होगा और पेरेंट्स का भी इंटरेक्शन होगा, जो नॉर्मल हर स्कूल में होता है वही Admission process यहाँ पर फॉलो किया जाता है। यहाँ पर एक चीज़ मैं क्लियरली बता दूँ, D.A.V schools एक कमेटी द्वारा चलाई जाती हैं, लेकिन इसमें ये नहीं है कि कोई एक सेंट्रल इसमें पैटर्न चलता है या सेंट्रल कोई मैनेजमेंट है कि सारे स्कूल्स में जो सेम पैटर्न चले। D.A.V schools का आ, जो है एक सेंट्रल आइडिया तो सेम है, मगर इसकी मैनेजमेंट जो है वो अलग-अलग होती है। कई जगह आप देखेंगे D.A.V स्कूल काफ़ी बड़ा है, वहाँ का जो है आपका Fees Structure भी ज़्यादा होगा, वहाँ पे फैसिलिटीज़ आपको ज़्यादा मिलेंगी। कुछ D.A.V schools छोटे स्तर पर चलाए जाते हैं, छोटे होते हैं, मतलब उनका इंफ्रास्ट्रक्चर उतना ज़्यादा बड़ा नहीं होता, Fees Structure भी उनका इतना ज़्यादा नहीं होता है। तो ये जो मैनेजमेंट की कमेटी है ये पूरी तरह से फ्री होकर काम करती है, अपने लेवल पर काम करती है। D.A.V के जो कमेटी है उसका डायरेक्टली इन पर कोई मैनेजमेंट पर कंट्रोल नहीं होता। यहाँ की जो Fees Structure भी है ये भी जो है डिफरेंट होते हैं depending upon the city also. City के हिसाब से भी Fees Structure डिफर करता है। चाहे आप डीपीएस में भी देख लें, दिल्ली पब्लिक स्कूल में भी अलग-अलग शहर में अलग-अलग Fees Structure होता है। मोर और लेस जो एडमिशन फ़ीस है वो कहीं कहीं पर सेम होगी। सिमिलर टाइप की सिटीज़ में आपको Fees Structure सेम दिखने को मिलेगा, एडमिशन फ़ीस भी और मंथली फ़ीस भी। बट डिफरेंट जो सिटीज़ हैं उनमें आप अंतर देखेंगे, मतलब जो बड़ी सिटीज़ है, मेट्रोज़ हैं, वहाँ का Fees Structure ज़्यादा होगा, फ़ीस वहाँ ज़्यादा होगी। छोटे शहरों में जो DAVs हैं उनका Fees Structure कम होगा।
तो ये है कि एक आप ये नहीं बता सकते हैं कि D.A.V स्कूल का यही Fees Structure है और यही सब जगह फॉलो होता है, ऐसा नहीं है। DAV के Fees Structure में भी डिफरेंस होता है depending upon the city, depending upon कि किस लेवल का स्कूल है, कैसा वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो D.A.V schools भी सिमिलर Fees Structure नहीं होता है, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। फिर भी मैं कोशिश करूँगी आप कमेंट करके मुझे बताएँ किस DAV स्कूल का आप Fees Structure जानना चाहते हैं, मैं उस पर्टिकुलर DAV schools की लिस्ट निकाल कर उनका Fees Structure आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगी। बट एक सेंट्रल मैं कोई एक Fees Structure नहीं बता सकती कि यही Fees Structure फॉलो होता है, बिकॉज अलग अलग DAV में अलग अलग शहरों में अलग अलग Fees Structure फॉलो होता है। एडमिशन का पैटर्न भी इस तरह से सेम ही होता है, but it depends upon the school. Seats की अवेलेबिलिटी पर डिपेंड करता है कि किस क्लास में उस पर्टिकुलर स्कूल में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं या नहीं हैं, उस तरह से वहाँ एडमिशन होगा और सीट्स वहाँ पर जितनी अवेलेबल होंगी जिस स्कूल में, तो एडमिशन उस क्लास में आपको मिल जाएगा बच्चों का। आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, पर्टिकुलर कोई क्वेरी हो आपकी DAV स्कूल से रिलेटेड, तो मैं उस क्वेरी को मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगी आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करके। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो do hit the like button, दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें, किसी ना किसी के लिए हेल्पफुल हो सकता है। So that's it for today. Thank you so much for watching.